Hello everyone, welcome. सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UGC NET Exam देने जा रहे हैं तो एग्ज़ाम वाले दिन एग्ज़ाम कैसे अटेम्प्ट करना है, कुछ ऐसी खास चीज़ें जिनको आपका ख्याल रखना है। अ, बहुत सारे लर्नर्स हैं, बहुत सारा पढ़े होते हैं, आता भी काफ़ी कुछ होता है, बट एग्ज़ाम अटेम्प्टेशंस की कुछ गलतियों के कारण उनका कुछ नंबरों से रह जाता है। तो आज हम इन्हीं चीज़ों पे बात करने वाले हैं कि आप जिस टाइम एग्ज़ाम हॉल में बैठकर एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है। ठीक है, नए आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरी बेस्ट सेलिंग बुक्स का लिंक दिया गया है, आप उनको ले सकते हैं। एंड Telegram का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां पे आपको हर अपडेट मिलती है। हमारी एप्लीकेशन जो है वो भी प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ पे आपको UGC NET से रिलेटेड, असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड, रिसर्च से रिलेटेड काफ़ी सारे कोर्सेज मिलेंगे। सो let's see, कुछ चीज़ें आप ध्यान से समझिएगा। एग्ज़ाम आपका जिस दिन है, आप जो Economics वाले बच्चे हैं उनकी स्पेसिफिक बात करूंगी, बाकी दूसरी स्ट्रीम्स के लिए भी वीडियो हेल्पफुल रहेगी। अ, जैसे नौ बजे का सुबह आपका एग्ज़ाम होता है तो मैं हर बार एक चीज़ बोलती हूँ कि एग्ज़ाम से पहले की जो रीडिंग होती है ना, वो बहुत फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे आपका। एक बार रीडिंग, आपका नौ बजे एग्ज़ाम है, आप घर से आठ बजे निकल रहे हो, सात बजे निकल रहे हो, निकलने से जस्ट आधा घंटा पहले आप एक बार रीडिंग करेंगे। रीडिंग उन चीज़ों की, भूलने वाली चीज़ों की, जैसे एक दिन पहले जो आपने पढ़ा है उनमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको लगता है कि हमको कल तक याद नहीं रह पाएंगी, दिमाग में स्किप ना हो जाए हमारे। कुछ डेट्स होती है, डेट्स अक्सर स्किप हो जाती है, लॉन्ग टाइम नहीं दिमाग में रह पाती है ना। ऐसी चीज़ें आपको लगती हैं कि स्किप ना हो जाए एग्जाम में, हम इन चीज़ों को लेकर ब्लैंक ना हो जाए, तो वो चीज़ें जो होती हैं भूलने वाली, एग्ज़ाम देने जाने से पहले आधा घंटा उनको ज़रूर पढ़कर जाइएगा। जैसे वो कुछ फार्मूले होते हैं, कुछ डेट्स होती हैं, Uh, कुछ बुक्स एंड ऑथर्स के नाम्स होते हैं, जिन चीज़ों का कंसेप्ट नहीं कोई होता, रट्टा ही जिनको लगाना पड़ता है, है ना। ऐसी चीज़ें अक्सर भूल जाती हैं जिनके पीछे कोई कंसेप्ट नहीं छुपा, you have to cram the things. तो इन चीज़ों को आप एग्ज़ाम से, घर से निकलने से आधा घंटा पहले पढ़ के जाएंगे, ठीक है, ताकि एग्ज़ाम में आपके वो दिमाग में फ्रेश रहे। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठ गए हो, ठीक है, नर्वसनेस का बहुत इशू आता है। बहुत सारे मेरे लर्नर्स हैं, बोलते हैं कि मैम हमको एग्ज़ाम पढ़कर गए हैं, अच्छी तरह तैयारी की हुई है, आता भी है हमको, बट जो आपने पढ़ाया सब आता है, बट एग्ज़ाम से पहले इतना नर्वसनेस होता है और उस नर्वसनेस के चक्कर में क्वेश्चन को ठीक से समझ नहीं पाते, पढ़ नहीं पाते। तो ये नर्वसनेस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बच्चों को, बच्चों के मार्ग में हिंड्रेंस क्रिएट करती है, है ना। तो देखिए इसका तरीका, एक तो मैं हमेशा ही बोलती हूँ दुनिया भुला के जस्ट एग्ज़ाम, कि जब आप एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम दे रहे हो आपके दिमाग में किसी भी तरह की कोई और बात नहीं चलनी चाहिए, आपके दिमाग में सिर्फ एग्ज़ाम चलना चाहिए, मेरा एग्ज़ाम है, ये बातें नहीं चलनी चाहिए आपके दिमाग में कि रिजल्ट क्या होगा, मैं पास होंगी, मैं फेल होंगी, कहीं मेरा दोस्त का ना क्लियर हो जाए, मेरा ना रह जाए, आ, म, मतलब दो नंबरों से ना रह जाए। ऐसी चीज़ें आपके दिमाग में चलेंगी तो नर्वसनेस आएगी। बट आपको क्या करना है, सिर्फ दुनिया भुला के जस्ट एग्जाम का मतलब है कि आपको अपने एग्जाम, अपने एफर्ट्स पर ध्यान देने हैं, अपना हंड्रेड परसेंट देना, फल की चिंता किए बिना उस टाइम पर कि आपका रिजल्ट क्या आएगा। नर्वसनेस कब आती है? जब हम किसी चीज़ को लेके उसके रिजल्ट की टेंशन लेते हैं। देखिए नर्वसनेस ये नहीं है कि सिर्फ आप में है, हर पर्सन में नर्वसनेस होती है। जितना मर्जी कोई बड़ा बन जाता है ना, जब उसका कोई एग्ज़ाम होता है, कोई पेपर होता है, है ना, जिसमें उसको जज किया जाना है, जिस जिसमें उसका रिजल्ट निकल के आना है, वो बंदा नर्वस होगा ही होगा। मैं आपको पाँच साल से पढ़ा रही हूँ and one of the top educator in UGC NET economics, but अभी भी मेरा कोई एग्ज़ाम होगा, कोई इंटरव्यू होगा, कुछ ऐसा होगा तो मैं भी नर्वस होंगी, बिल्कुल नर्वस होंगी। और ये बिल्कुल कॉमन चीज़ है नर्वसनेस होना, ये नहीं है आपके साथ हर बंदे में होता है, चाहे वो बंदा जितना मर्जी एक्सपीरियंस है, नर्वसनेस उसमें आएगा आएगा जब उसको जज किया जा रहा है किसी चीज़ पे। उसको यही है कि पता नहीं मेरा रिजल्ट क्या निकल के आएगा, मुझे कैसे जज करेंगे। तो वो चीज़ कॉमन है। उस चीज़ को ठीक करने का एक ही तरीका है कि आपको सिर्फ अपने परफॉर्मेंस पर ध्यान देना है, रिजल्ट पर नहीं। आपको पता है मैंने छः महीने तैयारी की है, मैंने पढ़ा है, जो पढ़ा है मैंने उसका एप्लीकेशन करना है एग्ज़ाम में, रिलेशनशिप्स बना के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, अपना दिमाग दौड़ा के जो मैंने पढ़ा है उसको अपने क्वेश्चन पेपर से रिलेट करके सही आंसर देने का प्रयास करना है। आपके दिमाग में ये चलना चाहिए, ना कि ये कि रिजल्ट क्या होगा, अगर एग्ज़ाम डिफ़िकल्ट हुआ मैं फेल हो गया तो। ये चीज़ें साइड पे रखकर सिर्फ अपने परफॉर्मेंस पर ध्यान देना। इसी को मैं बोलती हूँ दुनिया भुला के जस्ट एग्ज़ाम। इससे आपका नर्वसनेस कम होगा जब आप रिजल्ट के बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है। द अनदर थिंग, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने अपनी क्लास में एक बार ये चीज़ बताई थी और उस बैच में जिस बच्चे का क्लियर हुआ था नेट जे आर एफ, तो आ, उसने कहा था कि मैम आपकी ये बात जो है ये काफ़ी मेरे काम आई थी। तो जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठकर एग्ज़ाम अटैम्प्ट कर रहे हैं तो ये सोच के चलिए कि आ, आप नॉर्मली कोई मतलब वो रिजल्ट की चिंता मत दिमाग में रखिए। नॉर्मली जब आप कोई मॉक टेस्ट लगाते हैं, कोई टेस्ट सीरीज दे रहे होते हैं, तो आप दिमाग में कभी रिजल्ट की टेंशन लेके नहीं जाते, है ना। मॉक टेस्ट के वक्त आप क्या सोचते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, उसको पढ़ते हैं, उसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। डोंट थिंकिंग अबाउट रिजल्ट. फिर क्या हुआ, रिजल्ट बुरा भी हो गया तो मॉक टेस्ट ही है ना, है ना, ये तो जस्ट मैं अपना टेस्ट कर रही हूँ कि मुझे कितना आता है। जब आप एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं तब भी आप इसी तरह का फीलिंग लेकर चलिए कि मुझे क्वेश्चन पढ़ना है, उसका आंसर देना है, रिजल्ट कोई मैटर नहीं करता, ठीक है। तो जब आप उस चीज़ की रिजल्ट की टेंशन अपने दिमाग से हटा देंगे, जैसे मॉक टेस्ट देते वक्त आपके दिमाग में रिजल्ट का टेंशन होता है ना, तो वो चीज़ आपकी काफ़ी हेल्प करेगी।
ठीक है, अगली थिंग, तीसरा पॉइंट है यहाँ पे। अब आपने एग्जाम में पहला क्वेश्चन देखा, बच्चे पूछते हैं कि मैम हम पेपर वन पहले अटेम्प्ट करें या पेपर टू पहले अटेम्प्ट करें। देखिए मैं ये कहूँगी कि जो क्वेश्चन आपके सबसे पहले स्क्रीन पे आ रहा है वहीं से शुरू कर दीजिए, है ना। कई बच्चे क्या करते हैं, पेपर वन का पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर नजर आ रहा है, स्क्रॉल करके नीचे ढूंढने जाएंगे कहाँ से पेपर टू शुरू होता है, वहाँ से शुरू करते हैं। मुझे ऐसा लग-, लगता है कि इसे टाइम वेस्ट है। पहले स्क्रीन पे क्वेश्चन आ रहा है पेपर वन का फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। अगर आपको लग रहा है कि पहला क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट है, आपको नहीं आता, आपसे सॉल्व नहीं होगा, या it will consume more than one minute, जैसे मैंने हमेशा कंसेप्ट वन मिनट वाला समझाया है कि कोशिश करिए एक क्वेश्चन को एक मिनट से ज़्यादा मत दीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में वन फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं टोटल, ठीक है, वन फिफ्टी क्वेश्चन, आपके पास थ्री आवर्स होते हैं, यानी कि वन एट्टी मिनट्स होते हैं आपके पास। अगर आप एक क्वेश्चन को एक मिनट देंगे तो आपका वन फिफ्टी मिनट निकलेगा, मतलब आपके पास आधा घंटा एंड में बचेगा। वो जो आपके पास थर्टी मिनट्स बचेंगे ना एंड में, थर्टी मिनट्स, उन मिनट्स में आप दोबारा से जो क्वेश्चंस आपने मार्क किए हुए हैं उनकी तरफ जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़, अब एक क्वेश्चन अगर आपको लग रहा है क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, it will consume more than more time, तो उसको आप मार्क करके अगले क्वेश्चन पर मूव करिए। मार्क ज़रूर कर लें ताकि आपको याद रहे मैंने ये वाला क्वेश्चन छोड़ा हुआ है, एंड में टाइम बचा तो करने के लिए उसको मार्क ज़रूर कर लें। मार्क किए, मार्क I think अपने आप हो भी जाता है, अभी मुझे लेटेस्ट ऑनलाइन सिस्टम उतना पता नहीं है, मैंने बहुत पहले एग्जाम दिया था, तो उसको मार्क ज़रूर कर लिया करें, ठीक है। एक क्वेश्चन एक मिनट। अब क्या होता है कि अगर आपके सामने पहले दो तीन क्वेश्चंस आ गए थोड़े घबराहट वाले कि भाई बड़े डिफिकल्ट से अजीब से है, कभी पढ़ा ही नहीं है एग्जाम में, उसको देख के घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सारा पेपर ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। जैसे हम हमेशा अपनी लाइफ में बोलते हैं ना कि लाइफ में कुछ ऑब्स्टेकल्स आती हैं, हिंड्रेंसेस आती हैं, हम उनको देख के घबरा जाते हैं, बट हमेशा ये सोचिए कि हमारी सारी ज़िंदगी ऐसे नहीं रहने वाली, सारी ज़िंदगी ये ऑब्स्टेकल्स नहीं रहने वाले, ठीक है। कुछ टाइम है, कुछ पर्टिकुलर टाइम है जिसमें ये रहेंगे, फिर ये चीज़ ठीक हो जाएगी। इसी तरह एग्ज़ाम में भी अगर एक दो क्वेश्चन देख के लग रहा है कि बड़े डिफ़िकल्ट है, दिमाग घूम गया ये तो देखकर, ठीक है, चिंता की बात नहीं है, सारे क्वेश्चन जैसे नहीं होंगे, एग्जाम में इजी भी होंगे, एवरेज भी होंगे, डिफ़िकल्ट भी होंगे, और डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आना स्वाभाविक है। आप जितना मर्जी तैयारी कर लो, मैं सच में ये चीज़ बोल रही हूँ, आप दो सालों से भी नेट की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, जितनी मर्जी किताबें पढ़ डाली हैं आपने, फिर भी अगर आप कहें कि एग्ज़ाम में कोई ऐसा कंसेप्ट हो ही ना जो आपने पढ़ा नहीं हुआ, कुछ नया ही ना पूछा जाए, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें जो आपके परव्यू से बाहर है, आपने कभी देखी सुनी नहीं है, फिर भी ऐसी चीज़ें आपको एग्ज़ाम में मिलेंगी ही मिलेंगी। नेट के एग्ज़ाम में सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम है, टेंथ प्लस टू का एग्ज़ाम नहीं है कि जो आपका सिलेबस है उसी में से सब कुछ एक्सपेक्टेड ही आ जाए, सब चीज़ें एक्सपेक्टेड नहीं आ सकती। सत्तर से अस्सी परसेंट पेपर एक्सपेक्टेड आता है, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है।
तीस परसेंट अबाउट पच्चीस से तीस परसेंट पेपर ऐसा होता ही होता है जो आपकी एक्सपेक्टेशन से परे है, जो आपने पढ़ी सुनी चीज़ें नहीं है, तो उसको देखकर घबराना नहीं है। तो फोर्थ पॉइंट मेरा यही है कि डिफ़िकल्ट चीज़ों से आपको घबराना नहीं है, अपना एक फेयर नहीं क्रिएट करना कि सारे ही ऐसे होंगे, है ना, उसको देख के डरना नहीं है, पूरा अपना बनाए रखना है इंथुसिज्म कि कोई बात नहीं, ये डिफ़िकल्ट है, आगे ईजी भी मुझे मिलेंगे, मुझे ईजी। और हमेशा फोकस किस चीज़ पर रखना है कि जो ईजी क्वेश्चंस हैं, जो क्वेश्चंस आपको आते हैं वो सही करके आओ, उनको उनको गलत मत करो, उनको गलत मत करो, ठीक है। मैंने हमेशा ये चीज़ बोली है, जिसका जेआरएफ भी क्लियर हुआ है, सारे क्वेश्चंस उसके भी ठीक नहीं होते, उसके लिए भी कुछ नई चीज़ें एग्जाम में होती हैं जिनको वो छोड़ के आता है, गलत करके आता है, है ना। But the most important thing कि जो चीज़ें ईजी हैं, आपने पढ़ी हैं, आपको आती हैं, ठीक है, वो आप कभी भी गलत मत करके, क्योंकि कई बार ना हम घबराहट में क्या कर देते हैं, दो तीन डिफिकल्ट क्वेश्चंस पढ़े, अगला क्वेश्चन ईजी है बट आपको लगता है इतना ईजी कैसे हो सकता है, ज़रूर इसमें कुछ घपला है, पढ़ने लग जाते हैं, बट मतलब गलत कराते हैं उस चक्कर में उस क्वेश्चन को। कई क्वेश्चन सीधे सीधे भी होते हैं, ईजी होते हैं, ठीक है। तो अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना है, समझना है, उसका आंसर टिक करना है और इजी वाले क्वेश्चंस गलत करके नहीं आने। अब कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में ऐसे होते हैं जो आपने पढ़े सुने नहीं है, उस पर हम दो चीज़ें, दो तरह के मेथड्स यूज़ करते हैं बेसिकली। एक तो होता है हमारा एलिमिनेशन। एलिमिनेशन मेथड तो मैं कहूँगी जिस क्वेश्चन पर भी लग रहा है लगा दो, चाहे वो इजी क्वेश्चन है। एलिमिनेशन मेथड का यूज़ वेरी वेरी हेल्पफुल होता है एग्जाम में, बजाय कि ये ढूंढने की कि सही क्या है, ये ढूंढने का प्रयास करिए कि गलत क्या है और गलत को काट दीजिए, ठीक है। एलिमिनेशन मेथड। दूसरा हम हमेशा बोलते हैं अपनी कॉमन सेंस और अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड से क्वेश्चंस को सॉल्व करने का प्रयास करना, ठीक है। कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो आपने नहीं पढ़े सुने या डायरेक्ट नहीं है आपके पढ़े हुए में से, वहाँ पे अपना माइंड का प्रेजेंस यूज़ करिए, सोच के देखिए उसको पढ़कर कि इसका आंसर क्या हो सकता है, ठीक है। तो कुछ प्रेजेंस ऑफ माइंड या कॉमन सेंस के ज़रिए उसका सही जवाब लगाने का प्रयास करिए। कभी भी कोई क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है सभी क्वेश्चन। तो जैसे मैंने कहा पहले जो क्वेश्चन आपको लग रहे हैं टाइम कंज्यूमिंग है या नहीं आते, उनको मार्क कर लेना, ठीक है। एंड वाला जो आधा घंटा बचेगा दोबारा से मार्क किए हुए क्वेश्चंस पर जाइए, फिर अपना presence of mind, common sense या एलिमिनेशन मेथड ट्राई करिए इन चीज़ों को यूज़ करने के, अगर इनसे वो सॉल्व हो रहा है। नहीं सॉल्व हो रहा तो कुछ भी तुक्का लगा के आंसर लिखाइए, बट छोड़ के मत आइए, बिकॉज नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कई बार तुक्का सही चल जाता है। थोड़ा सा भी आपको दस परसेंट भी लग रहा है ये आंसर ठीक हो सकता है, उसका लगाइए बजाय कि उसको छोड़ने के, ठीक है। तो सातवां पॉइंट यही है कि डोंट लीव, कुछ भी छोड़ के आपको नहीं आना, कुछ भी छोड़ के नहीं आना। अब बात करते हैं, बच्चे बोलते हैं कि ma'am D I and comprehension जो है, पैसेज जो है, उसमें बहुत दिक्कत आती है। अब उसकी बात करते हैं। लेट्स सी, बहुत सारे लर्नर्स के पास ऐसा होता है कि एंड में पैसेज के लिए उनके पास टाइम नहीं बचता। देखिए, आपको स्पीड तो फास्ट करनी पड़ेगी भाई, ऐसा नहीं कर होना चाहिए कि टाइम ना बचे। टाइम ना बचने वाली बात नहीं होनी चाहिए क्योंकि तीन घंटे सुफिशियंट है डेढ़ सौ क्वेश्चन के लिए, मोर देन सुफिशियंट है। टाइम ना बचने वाली बात अगर आप कर रहे हैं, यानी कि आप सही से प्रैक्टिस नहीं करके आए, आप टेस्ट सीरीज नहीं लगा के आए, मॉक टेस्ट नहीं लगा के, इसलिए आपके पास टाइम नहीं बच रहा। अदरवाइज ऐसा नहीं होगा कि आपके पास टाइम नहीं बचेगा अगर आपने मॉक टेस्ट लगाए हो। तो टाइम बचाने के लिए सबसे ज़रूरी, टाइम अपना स्पीड फास्ट करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपने पहले मॉक टेस्ट लगाए हो। इन दिनों में अगर आप तीन चार मॉक टेस्ट, हमारी एप्लीकेशन पर भी मॉक टेस्ट अवेलेबल है बहुत ही रीजनेबल प्राइजेस पर, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है मेरी एप्लीकेशन का, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तीन महीने की वैलिडिटी वाले भी हैं, साल की वैलिडिटी वाले भी हैं, आप दोनों में से देख सकते हो। सभी सब्जेक्ट्स के पेपर टू कोई भी आपका सभी सब्जेक्ट्स के अवेलेबल है, ठीक है। तो अगर आपने मॉक टेस्ट लगाए हैं ना, मॉक टेस्ट लगाने से क्या होता है, स्पीड बढ़ती है आपकी क्वेश्चन को समझ कर पढ़कर उसका आंसर देने में। बहुत सारे बच्चे हैं जो, देखिए मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ। जब हम छोटी क्लासेस में होते थे तो मैम मैम टीचर क्लास में कहा करती थी किसी भी बच्चे को उठा के कि चलो उठो पढ़ना शुरू करो, बुक का पर्टिकुलर पेज पढ़ना शुरू करो। कई ऐसे बच्चे होते थे फटाफट उसको पढ़ लेते थे, मतलब एक फ्लुएंट फ्लुएंट वे में। कई ऐसे बच्चे होते थे बड़ा रुक रुक कर पढ़ते थे, ए ये ऐसे, मतलब रुक रुक कर पढ़ते थे, मतलब फ्लुएंटली पढ़ नहीं पाते थे, एक लाइन को पढ़ने में उनको काफ़ी वक्त लग जाता था, है ना। तो सेम एज it is कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो एक क्वेश्चन को पढ़ के समझने में वक्त लगाते हैं, जिनको टाइम लगता है। अब इस ये चीज़ फास्ट कैसे होगी? अब उस बच्चे की रीडिंग को फास्ट करना है तो मैम क्या कहेगी, बार बार कहेगी कि तुम ही पढ़ो ताकि तुम्हारी रीडिंग फास्ट हो। तुम बहुत धीरे धीरे पढ़ते हो, तुम्हारी रीडिंग फास्ट होगी, तुम पढ़ो, तुम इस पेज को रीड करो। और रीडिंग फास्ट करने का यही तरीका है कि वो बच्चा रीडिंग मतलब रोज़ उस चीज़ को रीड करेगा, जैसे वो रोज़ उस चीज़ को रीड करेगा उसकी रीडिंग की स्पीड फास्ट होती जाएगी। सेम एज it is अगर आपको क्वेश्चन पढ़कर उसको समझने में, उसको इंटरप्रेट करने में टाइम लग रहा है तो आप मॉक टेस्ट लगाइए। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप मॉक टेस्ट में सौ क्वेश्चंस अगर आप अटेम्प्ट कर लेंगे उससे आपका वो स्पीड बढ़ेगा, क्वेश्चन को पढ़ के समझ इंटरप्रेट करके आंसर ढूंढने वाला स्पीड, ठीक है। तो अगर आपको अपना एट्थ स्पीड, अपनी इंटरप्रेटिंग वाली, अंडरस्टैंडिंग वाली स्पीड फास्ट करनी है तो अभी भी दिन है हमारे पास, टाइम है, मॉक टेस्ट के ज़रिए अपनी स्पीड को फास्ट कर लीजिए, ठीक है। ये फास्ट होनी चाहिए, अदरवाइज कोई ये नहीं बोलेगा आके मुझे कि मैम हमारे पास एंड में कॉम्प्रीहेंशन के लिए टाइम नहीं बचा, पैसेज के लिए टाइम नहीं बचा। ये आपकी मिस्टेक है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती, मैंने पहले बोल दिया मॉक टेस्ट नहीं लगाओगे, स्पीड नहीं बढ़ेगी तो ये दिक्कत आएगी आपको, ठीक है। अब मान लीजिए एंड में ऐसा हो जाता है कि आपके कुछ कॉम्प्रिहेंशन बचा हुआ है, टाइम कम है, तो उस केस में आपको पैरा पढ़े बिना क्वेश्चंस के आंसर लगाने का प्रयास करना है, ठीक है। पैराग्राफ पढ़े बिना क्वेश्चंस जस्ट पढ़कर उसका आंसर अपना कॉमन सेंस से देने का प्रयास करना, छोड़ के नहीं आना, बजाय के छोड़ने के कॉमन सेंस से उन आंसर्स को बिना पैराग्राफ पढ़े लगाइए अगर टाइम नहीं है या कम है तो। फाइन। डाटा इंटरप्रिटेशन में भी आपको सेम यही चीज़ करनी है। डाटा इंटरप्रिटेशन में अगर पांच क्वेश्चंस हैं तो सारे क्वेश्चंस डिफिकल्ट नहीं होते, डिफिकल्ट नहीं होते। पहला क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है, टाइम कम है, नहीं सॉल्व होगा, चलो छोड़ दो या कोई भी रैंडम आंसर लगा दो। ये नहीं है कि अगर एक पर ऐसे कुछ भी आंसर लगा दिया तो दूसरे पर भी कुछ भी आंसर लगा के आ जाना, नहीं। दूसरे को पढ़ के देखिए कि आप पता दूसरा इतना ईजी हो, जस्ट दस सेकंड में आप उसे सॉल्व कर दें, है ना। तो ये मिथ जनरेट कर लेनी कि अगर डाटा इंटरप्रिटेशन का पहला क्वेश्चन डिफिकल्ट है तो सारे डिफिकल्ट होंगे, ये गलत है। अगर पहला डिफिकल्ट है ज़रूरी नहीं है कि दूसरा भी डिफिकल्ट हो। डीआई में दो से तीन क्वेश्चन ईजी होते हैं, दो से तीन क्वेश्चन डिफिकल्ट होते हैं, ठीक है। तो इसलिए वो जो डीआई में इजी वाले क्वेश्चन है वो ढूंढ कर एटलीस्ट उनका आंसर सही देने का प्रयास करिए। अगर टाइम कम है आपके पास, डिफिकल्ट वाले छोड़कर इजी वालों का सही आंसर देने का प्रयास करिए। नंबर दोनों के सेम मिलने हैं, चाहे वो डिफिकल्ट है चाहे वो ईजी है, दो दो नंबर ही आपको मिलने हैं। तो क्यों ना इस चीज़ का यत्न करें कि ईजी क्वेश्चंस और आते हुए क्वेश्चंस को ज़्यादा से ज़्यादा सही करें, ठीक है। तो ये टिप्स हैं आप सबके लिए, फाइन। और एग्ज़ाम के वक्त ना कुछ और मत देखना कि वो अगला बंदा क्या कर रहा है, मेरे साथ लड़की बैठी हुई है, वो कितने क्वेश्चन सही कर रही है, कितने गलत, वो शीट पे क्या लिख रही है, है ना। मतलब आपका दिमाग, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, दुनिया भुला के जस्ट एग्जाम, किसी और की तरफ होना ही नहीं चाहिए, कोई क्या कर रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, ये मैं लिखना भूल गई यहाँ पे, आपको एक्स्ट्रा शीट लेनी है। और जो भी हम ये प्रेजेंस ऑफ माइंड वाली बातें करते हैं या रिलेशनशिप्स चीज़ों में बनानी है ना, रिलेशनशिप्स बनाकर या प्रैक्टिकल कंसेप्ट को की प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन करके सॉल्व करने का प्रयास करना क्वेश्चन को, ये सब चीज़ें तभी संभव है अगर आपके पास एक रफ शीट है, रफ शीट बोल देते हैं, एक्स्ट्रा शीट नहीं, रफ शीट है। तो वो रफ शीट पर आप उन चीज़ों को लिख कर, अगर सिर्फ दिमाग से सोच के करेंगे ज़्यादा टाइम लगेगा, पेन पेपर पकड़ कर मतलब उस चीज़ में रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करने का प्रयास करेंगे पेन पेपर के थ्रू, है ना, तो वो चीज़ आप सही आंसर पर ज़रा जल्दी पहुंच पाएंगे। तो ये चीज़ें ज़रूरी नहीं है सिर्फ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस में ही शीट काम आती है, जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं उसमें भी शीट काम आती है। सोचने के लिए उस चीज़ को आपको पेन पेपर का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, होपफुली ये पॉइंट्स आप सबके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे हों। एंड बेस्ट ऑफ लक आप सबको एग्ज़ाम के लिए। एग्ज़ाम के बाद सभी आके बताएंगे कैसा एग्ज़ाम रहा, एंड uh, फिर uh, हम वेट करेंगे आपके रिजल्ट की, और आप सबको शुभकामनाएं। Thank you, take care, bye bye.